Hello students, welcome back to my YouTube channel SP study classes 9335 पर। आज की इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ Physics के बारे में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के अंदर Physics के 50 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक देखेंगे। Physics के 50 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक देखेंगे। ये वीडियो में हम आपके 70 नंबर बिल्कुल पक्के कराने वाले हैं, तो इसीलिए आपको वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना है। ऐसे में करना क्या है, आपके पास टाइम बहुत कम बचा हुआ है, लेकिन अगर हम बात करें तो सिलेबस बहुत ज़्यादा है, किताबें बहुत मोटी-मोटी हैं और आपके पास टाइम तो ना के बराबर बचा हुआ है। ऐसा कि बोर्ड एग्जाम आप समझिए तो आपके सर पर आ चुका है। तो ऐसे में आपको तैयारी कैसे करनी है, ऐसे में आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, क्या छोड़ना है, कौन से डेरिवेशन आपको सॉल्व करने हैं, कौन से डेरिवेशन आने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं और कौन से डेरिवेशन ऐसे हैं जो बोर्ड एग्जाम में आ चुके हैं, उन सभी की तैयारी हम आपकी अच्छे ढंग से कराते हैं। तो इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आगे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। ऐसे में हम देखिए पहला क्वेश्चन और पहला टॉपिक देखेंगे कि पहला टॉपिक क्या है। जैसा कि अगर आपकी बात करें कि आप अगर ये टॉपिक 50 टॉपिक जो हैं, अगर आपने 50 टॉपिक पढ़ लिए तो मैं कहता हूं अगर आपका 70 नंबर का पेपर होता है तो आप 60 नंबर अभी भी ला सकते हैं। बस इन टॉपिक्स को अच्छे से तैयार कर लेना है, अच्छे से कवर कर लेना है। तो देखिए पहला हमारा टॉपिक क्या है, वैद्युत फ्लक्स के बारे में आपको अच्छे से पढ़ लेना है। किसके बारे में स्टूडेंट? वैद्युत फ्लक्स के बारे में, ठीक है। दूसरा टॉपिक हमारा है कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक अक्षीय स्थिति में और निरक्षीय स्थिति में, दो डेरिवेशन है, इन दोनों डेरिवेशन को आपको सॉल्व कर लेना है, ठीक है स्टूडेंट। अब हम तीसरा टॉपिक की बात करते हैं, कूलाम का नियम। कूलाम का नियम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम के लिए। चौथा टॉपिक हमारा है गॉस का प्रमेय या गॉस का नियम या गॉस की प्रमेय, किसी भी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। पांचवा जो टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि वैद्युत धारिता। वैद्युत धारिता का व्यंजक भी आप लिख लेंगे, समांतर और श्रेणी दोनों का लिखेंगे। अब छठा टॉपिक है परावैद्युत नियतांक। परावैद्युत नियतांक के बारे में। सातवां हमारा टॉपिक है समविभव पृष्ठ के बारे में। आपको समविभव पृष्ठ, देखिए समविभव पृष्ठ क्या होता है, ऐसा किसी वैद्युत क्षेत्र में खींचा गया ऐसा काल्पनिक पृष्ठ जिसके सभी बिंदुओं पर जो वैद्युत विभव होता है वो कैसा हो स्टूडेंट, विभव जो है वो समान हो, समविभव पृष्ठ कहलाएगा, ठीक है स्टूडेंट। अगर हम बात करें संधारित्र की तो आपको संधारित्र के बारे में भी अच्छे से पढ़ना है, विभव प्रवणता के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना, अच्छे से हर टॉपिक को आपको अच्छे से कवर करना। मैं कहता हूँ ये टॉपिक अगर आपने पढ़ लिए तो मैं कहता हूँ आपको पास होने से कोई रोक नहीं सकता। अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तब भी आप ये वीडियो देखिए, और आपने अगर अब तक तैयारी कर चुके हैं तब भी ये वीडियो देखिए, क्योंकि आपका रिवीजन होगा, ठीक है। और जो हमारा दसवां टॉपिक है वैद्युत द्विध्रुव, वैद्युत द्विध्रुव के बारे में आपको पढ़ना है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है किरचॉफ का नियम, प्रथम द्वितीय दोनों नियम, स्टार लगा लीजिए इस पर। व्हीटस्टोन से इस पर भी आप स्टार लगा लीजिए। मीटर ब्रिज सिद्धांत, इस पर भी आप स्टार लगा लीजिए। यानी कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो में। और जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है विभव मापी क्या है, विभव मापी क्या है, धारा घनत्व क्या होता है, बायो सावर्ट का नियम। स्टूडेंट आपको पढ़ना है बायो सावर्ट का नियम, एम्पियर का परिपथीय नियम आपको पढ़ना है। ये सभी topic very very important topic है, मैं फिर बताता हूं। तो आइए अब हम लोग टॉपिक देखते हैं नंबर अठारह क्या है। तो स्टूडेंट जैसा कि हमारा अठारह नंबर टॉपिक क्या है, लॉरेंज बल क्या है। लॉरेंज बल के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है, क्यूरी का नियम पढ़ना है, क्यूरी बिंदु पढ़ना है, क्यूरी ताप। क्यूरी ताप और क्यूरी बिंदु एक ही क्वेश्चन है, एक ही आंसर है, लेकिन ये अलग-अलग तरीके से पूछता है। आपको नमन कोण या नति कोण के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है। और हमारा जो तेईस नंबर टॉपिक है चल कुंडली धारा मापी, आपको पढ़ना है लेंज का नियम। और पच्चीस नंबर टॉपिक है स्वप्रेरण। नेक्स्ट टॉपिक नंबर 26 है भ्रमर धाराएं बनाने का क्या कारण है। जो भ्रमर धाराएं बनती हैं उनका कारण क्या है, यानी कि जो भ्रमर धाराएं बनने के क्या कारण हैं, भ्रमर धाराएं क्यों बनती हैं। अगर हम बात करें बाटहीन धारा की, तो आपको बाटहीन धारा के बारे में पढ़ना है। आपको पढ़ना है ट्रांसफार्मर में कार्यविधि, संरचना, सचित्र वर्णन, उपयोग, ठीक है, इस तरीके से जो भी है ये ट्रांसफार्मर का एक क्वेश्चन है, लगभग पाँच नंबर में ये भी सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीस नंबर हमारा जो टॉपिक है मैक्सवेल का विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत। जो मैक्सवेल एक साइंटिस्ट थे उनका विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत आपको अच्छे से पढ़ लेना है। फिर पढ़ना है निकट, दूर और जरा दृष्टि दोष। दृष्टि संबंधी जो दो जो भी दोष होते हैं, निकट दृष्टि दोष हो गया, दूर दृष्टि दोष हो गया, जरा दृष्टि दोष, इनका आपको कारण और निवारण के साथ पढ़ना अच्छे तरीके से। ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इससे एक क्वेश्चन आपको ना फंसे तो आप हमारे वीडियो में आके कमेंट करिएगा, आप कोई सर पेपर उठा के देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है, दूरदर्शी हो गया, सूक्ष्मदर्शी हो गया, प्रिज्म। इन तीनों टॉपिक्स को आपको अच्छे से पढ़ना है, दूरदर्शी, सूक्ष्मदर्शी और प्रिज्म। प्रिज्म का वर्ण विक्षेपण, इस तरीके से जो भी क्वेश्चन है वो सभी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है, देखिए हमारा टॉपिक है प्रकाश का परावर्तन, reflection of light, diffraction of light, यानी कि प्रकाश का परावर्तन भी पढ़ना है और प्रकाश का अपवर्तन भी आपको अच्छे से पढ़ना है। एक हमारा जो सबसे महत्वपूर्ण डेरिवेशन है, किसी गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र लिखिए। किसी भी गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश, प्रकाश के अपवर्तन का आपको सूत्र लिखना है और इसकी सहायता से लेंस का, लेंस का सूत्र जो ए वाला आता है one upon F N minus one, one upon R one plus one upon R two, इसको भी आपको स्थापित करना है। ठीक है स्टूडेंट, अब हम लोग टॉपिक नंबर छत्तीस देख लेते हैं। तो जैसा कि स्टूडेंट हमारे थर्टी सिक्स नंबर टॉपिक क्या है, हाइगेंस का तरंग सिद्धांत। इस पर आप तिरपल चौवल जितने भी स्टार लगा लें वो कम है, ठीक है। हाइगेंस का तरंग सिद्धांत, हाइगेंस का द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत आपको अच्छा से पढ़ना है कि आधार पर क्या करना है, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत तो पढ़ना है और इसके सिद्धांत के आधार पर प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन का नियम यानी कि इसका जो डेरिवेशन है वो भी आपको अच्छे से सिद्ध करना है, व्याख्या करना है। और हमारा अड़तीस नंबर पढ़ना है आइंस्टीन का समीकरण। आइंस्टीन का समीकरण बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा आता है।
प्रकाश वैद्युत प्रभाव, प्रकाश वैद्युत प्रभाव भी आपको पढ़ना है, प्लांक की परिकल्पना भी आपको पढ़नी है, रदरफोर्ड का अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग भी पढ़ना है। जो भी क्वेश्चन है बहुत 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 इंपॉर्टेंट है इस वीडियो में, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट हमारा बोहर की परिकल्पना आपको पढ़ना है, हाइड्रोजन परमाणु का ऊर्जा स्तर आरेख जिसमें लाइमर, बामर, प्रश्चित, ब्रैकेट, पुंड आदि श्रेणियों की बात की जाती है, वो आपको अच्छे से पढ़ना है। फिर हमको पढ़ना है नाभिकीय विखंडन के बारे में, नाभिकीय संलयन के बारे में, पीएन संधि डायोड के बारे में आपको पढ़ना है। और हमें क्या पढ़ना है, एलईडी लाइट इमिटिंग डायोड, प्रकाश उत्सर्जक डायोड हिंदी में, एनपीएन और पीएनपीएन संधि डायोड के बारे में पढ़ना है, आपको फोटो डायोड के बारे में पढ़ना है और आपको नाभिकीय रिएक्टर के बारे में पढ़ना है। तो स्टूडेंट ये हमारे 50 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे। इन 50 टॉपिक्स से मैं कहता हूँ आपको इसमें 40 टॉपिक तो 100% बोर्ड में फंस जाएंगे इसी 40 से। बस आपको अच्छे से वीडियो देखना है, हर टॉपिक को आपको तैयार करना है, अच्छे से लर्न करना है। अगर आपकी और भी कोई सहायता हो तो आप हमें कमेंट करिए, हम आपकी वो भी सहायता करेंगे। बस आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, ठीक है स्टूडेंट। हम आपकी तैयारी के लिए जुट गए हैं तो आप भी जुट जाइए, क्योंकि आपके पास समय समय तो आप समझिए आपके पास ना के बराबर बचा हुआ, ठीक है स्टूडेंट। तो आइए टाइम ना वेस्ट करते हुए हम मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।